Hello friends, welcome to quick knowledge. आज हम आपदा प्रबंधन आपदा प्रबंधन से इम्पोर्टेंट एमसीक्यू प्रश्नों को देखेंगे। आपको पता होना चाहिए कि आपदा प्रबंधन jpsc के प्रारंभिक परीक्षा के दृष्टिकोण से काफ़ी महत्वपूर्ण टॉपिक है। तो चलिए इसके इम्पोर्टेंट एमसीक्यू प्रश्नों को देखते हैं। पहला प्रश्न है आपके सामने, भूकंपीय संवेदनशीलता की दृष्टि से झारखंड के सर्वाधिक संवेदनशील दो जिले कौन से हैं? भूकंपीय संवेदनशीलता की दृष्टि से झारखंड के सर्वाधिक संवेदनशील दो जिले कौन से हैं? तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा बी, गोड्डा तथा साहेबगंज। गोड्डा तथा साहेबगंज झारखंड के सर्वाधिक संवेदनशील दो जिले हैं भूकंपीय संवेदनशीलता की दृष्टि से। अगर आप बात की जाए झारखंड भूकंप के संवेदनशीलता की दृष्टि से जोन सेकेंड, थर्ड और फोर्थ में आता है। झारखंड भूकंप के संवेदनशीलता की दृष्टि से जोन सेकेंड, थर्ड और फोर्थ में आता है, जिसमें आपको बता दें कि जोन सेकेंड में सात जिले आते हैं। जोन सेकेंड में सात जिले आते हैं, जबकि जोन थर्ड में पांच जिले आते हैं और जोन फोर्थ में दो जिले आते हैं। ठीक है दोस्तों, दो जिले आते हैं, वे दो जिले गोड्डा तथा साहेबगंज हो गए। तो जोन फोर सबसे ज़्यादा संवेदनशील हो गया, जोन सेकंड सबसे कम संवेदनशील हो गया। तो जोन फोर में दो जिले आते हैं, गोड्डा तथा साहेबगंज। जोन सेकंड में सात जिले आते हैं और जोन थर्ड में पांच जिले आते हैं। ये आपको ध्यान में रखना है, भूकंपीय संवेदनशीलता की दृष्टि से हम ये सब बात कर रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, झारखंड राज्य का कौन सा भाग बाढ़ से सर्वाधिक प्रभावित होता है? झारखंड राज्य का कौन सा भाग बाढ़ से सर्वाधिक प्रभावित होता है? तो आपके पास चार ऑप्शन है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा सी, उत्तर पूर्वी झारखंड। झारखंड का उत्तरी पूर्वी भाग बाढ़ से सर्वाधिक प्रभावित होता है। अगर आपसे पूछा जाए झारखंड का कौन सा भाग सूखा से सर्वाधिक प्रभावित होता है, तो इसका सही उत्तर होगा उत्तरी पश्चिमी झारखंड। तो आपको यहाँ पे नोट डाउन कर लेना है, उत्तरी पश्चिमी झारखंड सूखा से सर्वाधिक प्रभावित होता है। तो यहाँ पे आप दो प्रश्न के आंसर देख लिए। अगर पूछा जाए बाढ़ से सर्वाधिक प्रभावित कौन सा हिस्सा होता है तो उत्तरी पूर्वी हिस्सा होता है, जबकि सूखा से प्रभावित सब कौन सा हिस्सा होता है तो उत्तरी पश्चिमी हिस्सा होता है। उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा और क्लियर भी कॉन्सेप्ट हो गया होगा। अगला प्रश्न की ओर नजर डालते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड, झारखंड का सबसे सूखा प्रभावित जिला निम्न में से कौन है? झारखंड का सबसे सूखा प्रभावित जिला निम्न में से कौन है? तो आपको पता होना चाहिए कि झारखंड का सबसे सूखा प्रभावित जिला पलामू है। तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। आपको बता दें कि झारखंड का सर्वाधिक सूखा से प्रभावित जिला पलामू है, जहां पिछले 22 वर्षों से वर्षा की मात्रा में गिरावट की प्रवृत्ति देखी गई है। यहाँ पे पिछले 22 वर्षों से वर्षा की मात्रा में गिरावट देखी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे नजर डालते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर फोर, अप्रैल 2020 को राज्य में कम बारिश के वजह से राज्य के कितने प्रखंड को सूखाग्रस्त घोषित किया गया? राज्य के कितने प्रखंड को सूखाग्रस्त घोषित किया गया? ये आपका करंट अफेयर का क्वेश्चन हो गया इस टॉपिक से रिलेटेड। हम जितने भी एमसीक्यू प्रश्नों को डिस्कस करेंगे उसमें करंट के जो इम्पोर्टेंट प्रश्न भी होंगे उनको भी साथ में डिस्कस करेंगे, इसलिए यह सीरीज आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण होगा। तो आपको बता दें राज्य के 55 प्रखंड को अप्रैल 2020 में सूखाग्रस्त घोषित किया गया। इसमें से 55 प्रखंड में 17 प्रखंड को अति सुखाड़ वाली श्रेणी में रखा गया था, अति सुखाड़ वाली श्रेणी में रखा गया था। तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा सी, 55 प्रखंड। अगले प्रश्न पर नजर डालते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव, महामारी अधिनियम अठारह की किस धारा के तहत महामारी प्रसार की रोकथाम के लिए बनाए गए आदेश की अवज्ञा करने पर दंड का प्रावधान है? इस प्रश्न में बोला जा रहा है जैसे कि कोई विशेष क्षेत्र में महामारी अधिनियम अठारह सौ सत्तानवे या फिर देश के पूरे क्षेत्र में महामारी अधिनियम अठारह सौ सत्तानवे लागू किया जाता है और लागू हुए उस क्षेत्र में महामारी को रोकथाम के लिए सरकार कोई आदेश जारी करती है और उस आदेश का कोई अवज्ञा करता है, यानी कि उस आदेश को नहीं पालन करता है, तो उसके लिए दंड का प्रावधान है। तो इस अधिनियम महामारी अधिनियम अठारह सौ सत्तानवे की किस धारा में दंड का प्रावधान दिया गया है? आपको बता दें कि अप्रैल 2020 में अप्रैल 2020 में कोरोना के पर, बढ़ते प्रकोप को देखते हुए पूरे देश में महामारी अधिनियम अठारह लागू किया गया था। झारखंड क्षेत्र में भी इसे लागू किया गया था। आपको बता दें कि इस अधिनियम में केवल चार धारा है। इस अधिनियम में केवल चार धाराएं हैं, जिसमें से कि धारा तीन, जिसमें से धारा तीन में दंड का प्रावधान है। धारा तीन में दंड का प्रावधान है। इसमें कहता है कि इस अधिनियम के अधीन बनाए गए किसी आदेश की अवज्ञा करने वाले किसी व्यक्ति के विषय में यह समझा जाएगा कि उसने भारतीय दंड संहिता आईपीसी की धारा आईपीसी की धारा 188 के अधीन दंडनीय अपराध किया है। इस दंड में छः माह छः माह की सजा और जुर्माने का प्रावधान है। छः माह तक की सजा और जुर्माने का प्रावधान है। तो ये आपको ध्यान में रखना है। महामारी अधिनियम अठारह सौ संतानवे की धारा तीन के तहत दंड का प्रावधान है, जिसमें से छः माह तक की सजा का प्रावधान है या फिर जुर्माने का प्रावधान, या दोनों हो सकता है। अगला प्रश्न है आपके सामने क्वेश्चन नंबर सिक्स, सन कितना ईस्वी का बात कर रहा है कि कितना ईस्वी में राज्य के सभी 24 जिले सूखा से प्रभावित थे। किस ईस्वी में राज्य के सभी जिले सूखा से प्रभावित थे? तो आपको पता होना चाहिए कि सन 2010 में 2010 में राज्य के सभी 24 जिले सूखा से प्रभावित हुए थे और राज्य का कुल खदान घटकर आधा रह गया था। आपको बता दें कि 2010 में सैतालीस प्रतिशत सैतालीस प्रतिशत वर्षा कम हुई थी, जिसके कारण 10 लाख हेक्टेयर में भूमि पर धान की खेती नहीं हो पाई थी। तो ये आपको ध्यान में रखना है कि 2010 ईस्वी में 2010 ईस्वी में राज्य के सभी 24 जिले सूखा से प्रभावित हुए थे। अगला प्रश्न है आपके सामने, राज्य के कितने जिले तड़ित यानी कि लाइटनिंग से प्रभावित होते हैं? तड़ित यानी कि लाइटनिंग से प्रभावित होते हैं। राज्य के कितने जिले तड़ित यानी लाइटनिंग से प्रभावित होते हैं? तो इस प्रश्न का जवाब देना है आपको। तो आपको बता दें, राज्य के कुल नौ जिले लाइटनिंग से प्रभावित होते हैं। तो ये आपको ध्यान में रखना है, राज्य के कुल नौ जिले लाइटनिंग से प्रभावित होते हैं।
नेक्स्ट प्रश्न है और काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, वीवीआई प्रश्न है। प्रश्न है कि झारखंड राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण, झारखंड राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण यानी कि JSDMA का गठन कब हुआ था? JSDMA का गठन कब हुआ था? तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा 2010। 2010 में झारखंड राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण JSDMA का गठन हुआ था। आपको बता दें कि राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005, राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005 की धारा 14(1 के आधार पर 28 मई 28 मई 2010 ईस्वी को JSDMA का गठन हुआ था। तो ये आपको पता होना चाहिए। राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005 की धारा 14(1 के तहत 28 मई 2010 ईस्वी को JSDMA का गठन हुआ था। तो आपको यहाँ पे धारा मोस्ट इम्पोर्टेंट हो जाता है, कब गठन हुआ था ये भी मोस्ट इम्पोर्टेंट हो जाता है, और किस अधिनियम के तहत गठन हुआ था ये भी मोस्ट इम्पोर्टेंट हो जाता है। तो इसको आप नोट डाउन कर लेंगे। इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा बी 2010 ईस्वी। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 9, झारखंड राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण JSDMA में अधिकतम कितने सदस्य हो सकते हैं? अधिकतम कितने सदस्य हो सकते हैं? तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा सी 9। JSDMA में अधिकतम 9 सदस्य हो सकते हैं। तो इससे पहले प्रश्न में हमने JSDMA के गठन पे आधारित विषयों पर चर्चा किया। अब बताते हैं कि इसमें सदस्यों की संख्या 9 होती है, 9 सदस्य हो सकते हैं अधिकतम। इसके अध्यक्ष कौन होते हैं? इसके अध्यक्ष राज्य के सीएम होते हैं, यानी कि अभी वर्तमान समय में हेमंत सोरेन इसके अध्यक्ष हैं। और एक तथ्य आपको और ध्यान में रखना है जो कि महत्वपूर्ण है कि राज्य के राज्यपाल को एक राज्य का आपदा प्रबंधन प्राधिकरण के गठन की शक्ति प्रदान की गई है। आपदा प्रबंधन प्राधिकरण के गठन की शक्ति किसे प्रदान की गई है? तो राज्यपाल को प्रदान की गई है।
तो ये तीन तथ्य आपको ध्यान में रखने हैं। इसमें अधिकतम नौ सदस्य हो सकते हैं। इसके अध्यक्ष सीएम होता है, यानी कि मुख्यमंत्री इसका अध्यक्ष होता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर दस, श्री कृष्ण लोक प्रशासन संस्थान यानी कि स्काइपा कहाँ स्थित है? श्री कृष्ण लोक प्रशासन संस्थान कहाँ स्थित है? आपके सामने चार ऑप्शन है, जमशेदपुर नहीं, बोकारो नहीं, धनबाद नहीं। इसका सही उत्तर हो जाएगा बी, रांची। आपको बता दें कि श्री कृष्ण लोक प्रशासन संस्थान रांची में स्थित है। झारखंड राज्य में 2007 ईस्वी से, ये आप तथ्य नोट डाउन करेंगे, याद रखेंगे, 2007 ईस्वी से आपदा प्रबंधन केंद्र का परिचालन श्री कृष्ण लोक प्रशासन संस्थान स्काइपा रांची से किया जा रहा है। तो श्री कृष्ण लोक प्रशासन संस्थान स्काइपा से 2007 ईस्वी से आपदा प्रबंधन केंद्र का परिचालन किया जा रहा है, ये आपको ध्यान में रखना है। तो दोस्तों, आज के 10 सबसे महत्वपूर्ण प्रश्नों को हमने देखा, हमने उससे रिलेटेड सभी महत्वपूर्ण तथ्यों को समझाया ताकि आपको वह प्रश्न काफ़ी हद तक क्लियर हो जाए। उम्मीद है कि आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो। अगर आपको यह वीडियो फ़ायदेमंद लगा हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हर दिन हमारे साथ जुड़ें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।